हेलो my dear students, आज हम class 10th के प्रोज का पांचवा चैप्टर जिसका नाम है Torch Bearer, मतलब मशाल वाहक, मशाल ले जाने वाले, जिसको लिखा है W.M.Ryburn ने। दोस्तों हम इसका एक बार सारांश देखेंगे और सारांश देखने के बाद हमें क्वेश्चन आंसर लिखना और टेक्स्ट बुक को समझना एकदम आसान सा हो जाएगा। तो चलिए आगे देखते हैं। सैकड़ों वर्ष पहले एक वृद्ध व्यापारी रहता था। उसने अपना सारा जीवन माल खरीदने और बेचने में कठिन परिश्रम किया था, जिसका रिजल्ट यह हुआ कि उसने बहुत सारा धन कमाया। जैसे जैसे वर्ष बीतते गए उसके धन में वृद्धि होती गई। लेकिन एक दिन ऐसा भी आया जब उसे महसूस हुआ कि वह संसार में अधिक समय नहीं रह पाएगा। वह स्वयं से प्रश्न करने लगा, इसे अपने धन का क्या करना चाहिए। उसके दो पुत्र थे। उसने निश्चय बना लिया कि वह अपने धन को उनमें विभाजित नहीं करेगा, बल्कि वह उसी एक पुत्र को संपूर्ण धन दे देगा जो अपने को दूसरे से अधिक चतुर सिद्ध कर देगा। समस्या जो सुलझाई जानी थी यह थी कि इन दोनों पुत्रों में अधिक चतुर कौन है। उसने इस समस्या को सुलझाने के लिए उनकी परीक्षा लेने का निश्चय किया। दोनों नवयुवकों को बुलाकर उसने उनसे कहा, ये दो रुपए हैं, मैं चाहता हूँ कि तुम दोनों एक एक रुपया ले लो और फिर अलग-अलग बाहर जाओ, कोई ऐसी चीज़ खरीदो जो इस मकान को भर दे। तुम्हें एक रुपए से अधिक खर्च नहीं करना है। दोनों पुत्रों ने उसकी ओर ऐसे देखा जैसे उसकी बुद्धि भ्रष्ट हो गई हो। वे अपने मन में सोचने लगे, हम कैसे इतनी वस्तु खरीद सकेंगे जो एक रुपए में संपूर्ण घर को भर दे। वे रुपए उठाने के लिए अनिच्छुक थे, किंतु उस वृद्ध व्यापारी ने उनसे अपनी आज्ञा के अनुसार काम करवाने के लिए जोर दिया। वह बोला, तुम जाओ और इस कार्य में अधिक देर न लगे, मैं थोड़े ही दिनों में तुम्हारे लौटने की आशा करता हूँ। अतः प्रत्येक युवक एक एक रुपया लिया और चला गया। पहला युवक बाजार में इधर उधर घूमा, किंतु उसे कुछ भी ऐसा न मिला जो किसी प्रकार से उसके उद्देश्य की पूर्ति कर सके। दिन भर वह भटकता रहा, सभी दुकानों को देखता फिरा, किंतु फिर भी कुछ न मिला। उसे एकाधिक विश्वास होता गया कि उसके पिता का दिमाग खराब हो गया है।
वह निराश होकर अपनी खोज के काम को त्यागने वाला ही था कि उसे भूसे से भरी हुई एक बैलगाड़ी दिखाई दी। उसने सोचा, यह आशाजनक मालूम होता है, मैं नहीं जानता कि एक रुपए में कितना भूसा आएगा। वह बैलगाड़ी के चालक के पास गया और उससे भूसे के मूल्य के बारे में पूछताछ की। कीमत के ऊपर दोनों में काफी सौदेबाजी हुई, किंतु अंत में वह एक रुपए में भूसे लेने में सफल हो गया। यह उन दिनों की बात है जब एक रुपए में आज की अपेक्षा बहुत अधिक सामान खरीदा जा सकता था। अतः नवयुवक उस भूसे की बैलगाड़ी को अपने पिता के घर ले गया। बड़ी आशा से उसने घर में उसका ढेर लगाया, किंतु जब वह भूसा घर में आ गया तो उसने पाया कि संपूर्ण घर को भर देने की बात तो दूर, वह तो फर्श ढकने के लिए भी पर्याप्त न था। जब दूसरा पुत्र रुपया लेकर बाहर निकला तो वह सीधा बाजार नहीं गया। ऐसा करने के बजाय वह बैठकर सोचने लगा। वह बहुत देर तक बैठा सोचता रहा कि वह क्या खरीद सकता है। अंत में शाम के समय उसके मन में एक विचार आया। अपना रुपया लेकर वह तेजी से बाजार की तरफ चल दिया और एक दुकान पर पहुंचा जहां मोमबत्तियां बिकती थीं। उसने मोमबत्तियों पर रुपया खर्च किया, मतलब मोमबत्तियां खरीद ली, जिससे उसे बहुत अधिक संख्या में मोमबत्तियां मिल गई। तब मोमबत्तियां लेकर वह अपने पिता के घर की ओर चल पड़ा। जब वह घर पहुंचा तो उसने देखा उसका भाई उदास होकर फर्श पर फैले हुए भूसे को निराशा से देखता हुआ खड़ा था। अब अंधेरा होता जा रहा था। शीघ्रता से दूसरे पुत्र ने प्रत्येक कमरे में दो या तीन मोमबत्तियां खड़ी कर दी, फिर उन्हें जला दिया। शीघ्र ही प्रकाश से पूरा घर भर गया। उसका पिता उससे बहुत अधिक प्रसन्न हुआ और उससे कहा, मेरे पुत्र, तुमने सच्ची बुद्धिमानी दिखाई है। मैं तुम्हें सारा धन देने के लिए तैयार हूं। अब हम सब एक बहुत बड़े घर में रहते हैं जिसे हम अपनी मातृभूमि कहते हैं। हम में से प्रत्येक को दिया गया है, किसी को एक रुपया, किसी को दो रुपये, किसी को तीन रुपये और किसी को चार रुपये। ये रुपए वे रुपए नहीं हैं जिनसे हम चीज़ें खरीद सकें, बल्कि ये विभिन्न शक्तियां हैं जो हमें दी गई हैं। हम में से प्रत्येक के पास शरीर की शक्तियां, मन की शक्तियां और चरित्र की शक्तियां हैं।
हम में से सभी को शक्ति, समय, बुद्धिमत्ता प्राप्त है, जिसका उपयोग किया जा सकता है। जब हम पाठशाला से उत्तीर्ण होकर निकलते हैं और बाहरी दुनिया में प्रवेश करते हैं तो हमारी परीक्षा होती है कि हम किस प्रकार उस बुद्धि का प्रयोग करेंगे जो हमारे पास है। क्या हम इन योग्यताओं का प्रयोग बेकार भूसा खरीदने में करें या अपने पूरे घर में, जिसका अर्थ है हमारा देश, प्रकाश फैलाने का काम करें? यदि हम अच्छे नागरिक बनने जा रहे हैं तो हमें इन शक्तियों और योग्यताओं का देश के प्रत्येक भाग में प्रकाश फैलाने में प्रयोग करना चाहिए। इसका अर्थ यह है कि हम अपने को देश की सेवा में अर्पित कर देंगे। कोई भी देश तब तक उन्नति नहीं कर सकता जब तक कि उसके पास अच्छे नागरिक न हों। इसलिए यदि हम अपने देश से प्रेम करते हैं और इसकी सेवा करना चाहते हैं तो हमें अच्छे नागरिक होने का प्रयास करना चाहिए। जब हम स्कूल में हैं तब हमें यह कार्य करना चाहिए। हमें स्वयं को नागरिकता के लिए प्रशिक्षित करना चाहिए और अच्छे नागरिक के विशेष गुणों को विकसित करते रहना चाहिए। यदि हम यह कर लेते हैं तो जब हम स्कूल और घर को छोड़ेंगे और अपने देश के विभिन्न भागों में जाएंगे तब हम इसे अच्छी नागरिकता के प्रकाश से भर देंगे। Thanks for watching my videos. ऐसी और वीडियोज़ पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें।